सहमी सहमी गोर नहीं हूं, काली कच्ची डोर नहीं हूं और कुछ डडिंडों से डड़ जाओं, इतनी भी कमजोर नहीं हूं नमस्कार, मैं सुष्टी, कैमरेज पबलिक स्कूल के तरफ से आज बालिका दिवस की सुवफसर पर अपना विचार कविता के दोड़ा फ्रस्तूत करना चाहूंगी तो कविता कुछ इस प्रकार है, मैं इस्त्री हूँ, मैं नारी हूँ, मैं कली हूँ, मैं फुलवारी हूँ मैं इस्त्री हूँ, मैं नारी हूँ, मैं कली हूँ, मैं कुलवारी हूँ, मैं काली हूँ, मैं चंडी हूँ, मैं काली हूँ, मैं दर्शन हूँ, मैं दर्पन हूँ, मैं नाद मैं ही गर्जन हूँ, मैं बेटी हूँ, मैं माता हूँ, मैं बलिदानों की गाथा हूँ, मैं स्रीम सब्सक्राइब कोई अस्तित्व नहीं उनका पस्तिरसकार किया जाता है पर सचाहिए है कि जीवन का आधार हेनारी जीवन का आधार हेनारी उत्सब और तहार हेनारी कभी सारगा कभी लक्षमी दुरगा की अवतार हेनारी मत समझो बेकार हेनारी मत समझो लाचार हेनारी कहने को तो लोग बहुत कुछ कहते हैं कि लड़कियां और नारी पूर्सों से कम नहीं वो पूर्सों से कंधर से कंधर मिला कर चलती हैं पर इन ही कहने वाले लोगों में से कुछ लोग ऐसी घटनाएं कर देते हैं कि इस्त्रियों का मनुगर तूर जाता है, इस्त्रियां लाचाव हो जाती है, कुछ ऐसा ही घटना हमारे देश में 2012 में घटी थी, जिसमें पूरे देश को लाग रख दिया, चारों तरफ बस एक ही आज, दामनी को इंसाफ दो, दामनी को इंसाफ दो, दामनी को इंसाफ दो, पर क्या मिली दामनी को इंसाफ? नहीं, आज भी उन बलतकार, बलतकारों का सजा टाला जा रहा है, इनहीं कुछ घटनाओं के वज़र से स्त्रियों का मनुगर तूर जाता है, और गो क्या कहती है सुनेगा मैं स्रीमत भगवत कीता हूं मैं द्रॉपती हूं मैं सिता हूं पुर्सों की इस दुनिया ने मुझे कैसे नियती दिखलाई कभी जुए में हार गए कभी अगनी परिक्षा दिलवाई कल यूग हो या सत्यूग हो इलजाम मुझी पर आता है कल यूग हो या सत्यूग हो इलजाम मुझी पर आता है क्यों घनी अगेरो सर्कों पर चलने से दिल घबराता है मैं ड़ती हूं मैं मरती हूं जब सफ़र अकेले करती हूं दर का सम्राज बढ़ता है जाने ये किसका साया कोई साया पीछा करता है मेरी मुटी बन जाती है दिल की धरकन बढ़ जाती है है तरद पसीने माते पर दिल में मेरी गबरात है जाने ये किसका साया है जाने ये किसकी आत है इनी सब घटनाओं को देखकर आज के हमारे पिता क्या कहते हैं गुटनों गुटनों चलती बेटी खड़ी नहीं हो जाना तूं छोटी ही अच्छी लगती हो बड़ी नहीं हो जाना करें आज मैं बाली का दिवस के सुब अपसर पर अपनी बातों को आप तक पहुचा रही हूँ और अगर मेरी बाते आपके दिलों तक पहुचे तो मैं समझे रूगी कि मेरा यह बोलने का मकसद पुरा हुआ तो सुनेगा आगे क्या हुआ एक ने मुग पर हाथ रखा और एक ने आचल खीच लिया नाडी के सम्मान को मिलके तार तार सा कर डाला मरियादाओं के उन आचल को फिर जार जार सा कर डाला मारा है पीटा है मुझको बालो से मुझे घसीता है फिर मरियादाओं के उन सारी सिमाओं को तोड़ दिया उन घड़े अंहेरे सरको पर मुझे यूही तरपता छोड़ दिया सन्नाटी में चीक रही थी खून से लत्पत होक आया सबने तस्वीरे कीजी पर कोई मदद को ना आया कोई मदद करो ये चीक चीक कर चीक भी मुझे रूट गई और जब भोस में आय इस समाज की बाते सुनकर तूट गई परिवार की बदनामी होगी सब मुझे यही समझाते थे यह नए उम्र के लड़के हैं थोड़ा तो बिगर ही जाते हैं अरे भूल जाओ जो हुआ उसे दुनिया वाले तुम पर ही प्रशन उठाएंगे अरे भूल जाओ भूल जाओ जो हुआ उसे वह लड़के बची जाएंगे तुम लड़की हो तुम लड़की हो दुनिया वाले तुम ही परप्रशन उठाएंगे कहेंगे, क्यों कोई नहीं था साथ में, क्यों निटल ये पिली रात में? क्या मेंकब थे, क्या गैरे थे, क्या छोटे कपड़े पहने थें? सब भूल जाओ, सब भूल जाओ कहने वालो, क्या तुमको सरण नहीं आएगी सब भूल जाओ कहने वालो, ये आखरी दलती आपकी भी हो सकती है सब भूल जाओ कहने वालो, ये आखरी दलती आपकी भी हो सकती है कल सरण पर पड़ी बेटी और भेन आपकी भी हो सकती है और इस अहसास से बढ़कर कोई दर्ब नहीं हो सकता है और जो नारी का अपमान करे, वो मर्द नहीं हो सकता है और जो नारी का अपमान करें, वो मर्द नहीं हो सकता है तक कोई लड़की नहीं मिलेगी खून से लटपक सलकों पर तो आओ मेरे साथ मिलकर और ये हैवान करो अपनी मर्यादाओं को समझो, नारी का सम्मान करो धन्यवादे